एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने teaching exams Result Guru पर, जहां पर आज हम लोग क्या करने वाले हैं, एक बहुत ही बेहतरीन सेशन आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जिसमें हम लोग क्या पता करेंगे, हम लोग पता करेंगे कि रीडिंग COMPREHENSION आखिर होता क्या है जो हम लोग CTET के exam में ENGLISH में करने वाले हैं। बहुत सारे बच्चों को यही नहीं पता होता ये कितने मार्क्स का आएगा, बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता कितने नंबर का आएगा और कित-, कैसे हम लोग इसको कर सकते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैं आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें आज के सेशन में बताने जा रही हूँ related to the your subject that is English. And इसके अलावा ये COMPREHENSION है क्या, इसके बारे में जानिए, कैसे आप लोगों को exam में आएगा इसके बारे में जानिए। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है भाई, teaching exams Result Guru को आप लोगों ने टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेना है, जिन्होंने अभी तक नहीं किया। क्यों ज्वाइन कर लेना है? क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर लाइव क्लासेस के लिंक मिलते हैं, आप लोगों को स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है, पीडीएफ प्रोवाइड किए जाते हैं, सो that आप अपने exam की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और आज के सेशन में आप लोग देखिए हम बात करने जा रहे हैं COMPREHENSION के बारे में। तो COMPREHENSION होता क्या है, रीडिंग COMPREHENSION है क्या और CTET के पेपर में कैसे आएगा। तो गाइज आप लोगों को पता है कि जो CTET का पेपर है वो दो तरीके से डिवाइड हुआ है। यस मैम पता है, है ना, हम लोगों को पता है ये CTET का पेपर हम लोगों का, जी ये जो CTET का पेपर है ये दो तरीके से डिवाइड है। डिवाइड है ना आप लोगों का, किस तरह? पहले आप लोगों को ये पता है कि ये पेपर वन होगा, पेपर टू होगा, हमको पता है। तो रीडिंग COMPREHENSION में क्या-क्या चीजें हैं आ सकती हैं, आप लोगों को इतना पता होना चाहिए। जैसे कि पेपर वन है, ठीक है, आप लोगों का पेपर वन है, यस, आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि आपका जो पेपर वन है और पेपर टू है, और पेपर वन में आप लोगों को COMPREHENSION आ रहा है, उसके एट क्वेश्चंस आ रहे हैं, और साथ में आप लोगों को दूसरा जो पैसेज आएगा वो एक पोइम के फॉर्म में होगा, उसमें से पाँच से लेकर छः क्वेश्चंस आ सकते हैं। इधर आठ से नौ आएंगे, उधर नौ, आ, वहाँ पर कितने आ जाएंगे आप लोगों को, इधर आठ से नौ आएंगे और उधर कितने आ जाएंगे बच्चे आप लोगों को पाँच से छः पोइम में से आ जाएंगे। आप लोगों ने अब ये निर्धारित करना है कि आप किस पर ज़्यादा जोर दें। बेटा देना तो जोर दोनों पर है, हम लोगों ने दोनों की तैयारी करनी है, बट सबसे अच्छी तैयारी हम लोगों ने ये करनी है कि जो पहला पैसेज आता है उसके सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने सही करने हैं। पोइम थोड़ी सी इजी लेवल की हो सकती है, सो इसके कारण हम लोगों को पैसेज पर काम बहुत करना पड़ेगा। तो COMPREHENSION कैसे सॉल्व करें उसके बारे में बात होगी। पंद्रह नंबर का आ तो रहा है, बट क्या-क्या चीज़ें आएंगी इस COMPREHENSION में, कैसे क्या कौन सी टिप्स जो है मैम वो बता दो, है ना, कैसे हम लोग जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं COMPREHENSION। तो आप लोगों ने COMPREHENSION कैसे सॉल्व करना है ये मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ, तो बहुत ही ध्यान से सुनना है इस चीज़ को।
बिल्कुल। और इस चीज़ को फॉलो करते हुए अगर आप रीडिंग COMPREHENSION करेंगे, अगर आप इन पॉइंट्स को फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपका रीडिंग COMPREHENSION सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, बहुत सारी टिप्स हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, इसके बारे में बात करेंगे, बट अभी फिलहाल मैं आप लोगों को टिप्स के बारे में बताऊंगी, ठीक है, कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है बिल्ड ऑन एग्जिस्टिंग नॉलेज। जो आप लोगों को क्या करना है, आपका जो COMPREHENSION आएगा वो आपके नॉलेज पर आना चाहिए। बेटा देखो, अगर कई बार हमको वो जो टॉपिक नहीं पता होता, ठीक है ना, कई बार कुछ टॉपिक्स के बारे में हमको नहीं पता होता, जैसे कोई करंट हमारी जो चीज़ें चल रही होती हैं, है ना, एग्जिस्ट हो रही होती हैं, जो भी ब्रेकिंग न्यूज़ होती है उनके बारे में हमको नहीं पता हो रहा, तो फिर हमारे लिए गलत है। पहले तो एग्जिस्टिंग अपनी नॉलेज जो है उसको बढ़ाइए, जितना हो सके रीड कीजिए, न्यूज़पेपर रीड कीजिए। रोज़ का एटलीस्ट आपको एक पेज तो न्यूज़पेपर का रीड करना है, पूरा न्यूज़पेपर रीड करने के लिए नहीं कह रही। COMPREHENSION सॉल्व करना है तो at least one page of the newspaper you should daily read, okay. This is the you know need, ये सबसे बड़ी नीड है कि कोई भी आप लोग न्यूज़पेपर उठाओ, ENGLISH का हो हिंदी का ना हो, ये याद रखो। अगर पेपर वन है ना, लैंग्वेज हमारी ENGLISH है तो वहाँ पर ENGLISH का हो, ठीक है, न्यूज़पेपर उठाओ, वहाँ पर उस न्यूज़पेपर में आप लोग पढ़ना शुरू करो, जो आप लोगों को वर्ड्स लगते हैं डिफिकल्ट उनको अंडरलाइन करो, ठीक है, सर्च करो उन वर्ड्स को, ठीक है। तो इन चीज़ों से आप लोग अपनी जो रीडिंग है उसको इम्प्रूव कर सकते हो, चाहे जनरल रीडिंग हो चाहे COMPREHENSION वाली रीडिंग की बात हो। नेक्स्ट क्या है, identify and summarise the key ideas. जो चीज़ें आपको लगती हैं, ठीक है ना गाइस, जो चीज़ें आपको लगती हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको क्या करना है, आपने क्या करना है, उसको आइडेंटिफाई करो, ठीक है, समराइज करने की कोशिश करो। जो या तो कुछ ना करो, क्वेश्चंस पकड़ो, क्वेश्चन में से आप लोग कीवर्ड्स लो कि ये ये क्वेश्चंस हैं, इनमें से ये ये पॉइंट पूछे गए हैं। जब भी आप लोग रीड कर रहे हो तो उसको अंडरलाइन करते जाओ। क्या करो गाइज, आप अंडरलाइन करते जाओ। थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है आपका, यूज ऑनलाइन रिसोर्सेज। तो बहुत बढ़िया बात ये है कि अगर आपके घर पर न्यूज़पेपर नहीं आ रहा तो कुछ भी आप लोग ऑनलाइन पढ़ना स्टार्ट करो, ENGLISH में पढ़ो, आर्टिकल्स पढ़ो, मैगजीन के बहुत सारे ऐप्स आते हैं, वो, वो चीज़ें अपने फ़ोन में डाउनलोड करो। तो एटलीस्ट एक दिन में आप लोगों ने दो तीन पैराग्राफ पढ़ लेने हैं। उसके अलावा आप लोगों को उसकी वोकैब के बारे में पता चल जाए। जरूरी नहीं कि हमको हर एक वर्ड आए, ठीक है। तो COMPREHENSION ऐसे सॉल्व करना है कि आपको हर एक वर्ड ना भी पता हो तब भी चलेगा, but still most of the words तो हमको पता होने चाहिए, मोस्ट ऑफ द वर्ड्स तो गाइस पता होने चाहिए हमें। तो ऐसे ही सॉल्व करना है हमने COMPREHENSION. नेक्स्ट देखिए आप लोगों का क्या है, डेवलप करिए वोकेबलरी स्किल, अपनी जो वोकैब की स्किल्स हैं उसको डेवलप कीजिए।
जो वर्ड्स नहीं आ रहे अंडरलाइन किया, सर्च किया, उसके बारे में नॉलेज ली, फिर आ गए। फिर बेटा आप लोगों की ये जो मैंने फिफ्थ और सिक्स्थ पॉइंट रखा हुआ है आप लोगों के लिए, ये बहुत मेन है गाइज, ये बहुत ही मेन पॉइंट है। मैम ये मेन पॉइंट कैसे है मैं बताती हूँ। आप लोगों को क्या करना है, स्कीमिंग और स्कैनिंग, स्कीमिंग और स्कैनिंग में बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। ज़रूरत क्यों है स्कीमिंग और स्कैनिंग में ध्यान देने की? बच्चे ये देखो कि स्किम करना किसको कहते हैं और स्कैन करना किसको कहते हैं। स्कीमिंग में ये भी एक रीडिंग की टाइप होती है, कल को आपको ये क्वेश्चन आ जाएगा, टर्म आ जाएगी, फिर आपने कहा कि हमने तो वो वाले सेशन में सुना था, शायद मैम ने बताया ही नहीं हमको कि हमारे पेडागोजी में भी ये टर्म आती है। बच्चा स्कीमिंग एंड स्कैनिंग आता है, ठीक है, पेडागोजी में भी। तो ये रीड करना बच्चे को करता है, यहाँ पर रीड करना सिखाते हैं। तो पहले आपको पता होना चाहिए खुद को कि स्कीमिंग क्या होती है, स्कैनिंग क्या होती है। स्किम करना क्या कहते हैं, जब हमारे पास एक पैराग्राफ आता है पूरा, गाइस पूरा पैराग्राफ आ गया तो हम लोग उसमें क्या करना शुरू करते हैं, स्किम करना शुरू करते हैं। पहले हम लोग क्या करते हैं, रीड करते हैं, है ना, रीड करते हैं ऊपर ऊपर से जो भी चीज़ है उसको कहते हैं एक्सटेंसिव रीडिंग भी कहते हैं। ध्यान नहीं देंगे, सेंटेंस स्ट्रक्चर की तरफ ध्यान नहीं देंगे, ज़्यादा फॉर्मेशन की तरफ ध्यान नहीं देंगे, मीनिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, पहले एकदम थॉरली एक पैराग्राफ पढ़ लिया, वो क्या हो गया आपका, स्किम नहीं हुआ, वो हो गया आप लोगों का एक रीडिंग होगी। स्किम होता है जब आप लोग छानते हैं। छानना क्या हुआ, क्या होता है छानना, क्या होगा, जैसे आप लोग बेटा इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोग छान कर रख लें, पैराग्राफ पढ़ रहे हो उसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोग अंडरलाइन कर लो, ठीक है। आपको लगे किसी की जीवनी के बारे में आए, कोई बायोग्राफी आ गई है, तो आप पहले ये देख लो किस इंसान के बारे में बात की गई है, उसके बाद उसके क्या करो, अंडरलाइन कर लो, कब जन्मा, कब उनकी डेथ हुई है, क्या क्या अचीवमेंट्स हुई, क्या क्या वर्क था, क्या क्या प्राइज मिले या उन्होंने क्या क्या किया, ठीक है, उस चीज़ को आप लोग अंडरलाइन करते जाओ, ठीक है, जो आपको मेन पॉइंट लगे, जो वर्ड आपको लगे कि यार ये वर्ड मुझे नहीं आ रहा, ये नहीं आ रहा, उसको अंडरलाइन करो, ठीक है। उसके बाद आप लोग आ जाइए, अब किस पर आएंगे आप लोग, स्कैनिंग में आ जाएंगे। ये स्किमिंग हो गई आपकी। स्कैनिंग क्या होती है, स्कैनिंग क्या होती है, जब आप लोग अंडरलाइन कर लेंगे चीजें, क्वेश्चन दोबारा आप लोग पढ़ रहे हैं तो वहां से आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पर अंडरलाइन किया है तो स्कैन करना है कि वो पॉइंट उठाना है, ठीक है ना, उसका आंसर फाइंड आउट करना है, ठीक है, वो वर्ड फाइंड आउट करना है, उसको स्कैन करते हैं। हर एक पहलू को देखते हैं जब लोग, हम लोग जब भी पैसेज के हर एक पहलू को देखते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं स्कैनिंग। ओके, सो ये सारी चीज़ें आप लोग अपने रीडिंग COMPREHENSION में इंक्लूड कीजिए, रीडिंग में इंक्लूड कीजिए, आपका COMPREHENSION खुद ब खुद भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को इंक्लूड करनी चाहिए। इसके अलावा आप लोगों को मैं बता दूं कि बेटा आपका पंद्रह नंबर का रीडिंग COMPREHENSION वाला पार्ट आ रहा है, जिसमें आपका पैसेज होगा, जिसमें आपकी पोइम होगी। अच्छा, अब आते हैं हम लोग पोइम की तरफ, ठीक है गाइस। तो पोइम जब भी पढ़ें आप लोग, उसमें क्या करना है, आप लोगों ने एक चीज़ जरूर करनी है, आपको एटलीस्ट आइडिया हो जाए पढ़ते पढ़ते वो पोइम कौन सी है।
पोइम के बारे में और बात करें तो उसके आप लोगों को थोड़ी सी पोइटिक डिवाइसेस जान लीजिए। एक आधा क्वेश्चन आपको पोइटिक डिवाइसेस का आ जाएगा जो बच्चे पे, पेपर टू में है, ठीक है। पेपर वन में ज़्यादा पोइटिक डिवाइसेस वो नहीं पूछेंगे। पेपर वन के लिए बिल्कुल तैयार मत होइए, हो मोस्ट ऑफ टाइम ऐसा ही हुआ है, ठीक है। एक आधा एक आधे पेपर में आ गया होगा, आ गया होगा, बट ऐसे नहीं होता। जो पोइटिक डिवाइस होती है most of the time paper two में पूछी जाती है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी, आप लोग अपनी रीडिंग में इंक्लूड कीजिए। आप लोग बेटा बिल्ड करिए अपने एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग नॉलेज बिल्ड कर लीजिए, बट बिल्ड कीजिए, बहुत ज़रूरी है। जितनी नॉलेज आप लोग गेन कर सकते हैं आजकल का, जितना भी आप लोग कोई एक आर्टिकल देखिए, जो भी करंट आर्टिकल्स आ रहे हैं उसके बारे में देखिए, ठीक है। जो भी आपको दिया जाएगा पेपर में आप लोग उसको रीड कीजिए, थॉरली रीड करना है, क्वेश्चन पर जाना है, क्वेश्चन पढ़े, उसके बाद अब भाई हमने फिर से क्या करना है, उसको इंटेंसिव रीडिंग करनी है, उसकी बड़े आराम से पढ़ना है, ठीक है। फिर हमने स्कीमिंग और स्कैनिंग को अपना जोड़ देना है, और स्कीमिंग एंड स्कैनिंग दो चीज़ें आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के रीडिंग COMPREHENSION में। वो जो सात आठ नंबर का आता है ना, पूरा तीन चार पैराग्राफ मिलाकर एक बड़ा सा COMPREHENSION डाल देते हैं, उसको सॉल्व करेगा आपका स्कीमिंग एंड स्कैनिंग। ये दो चीज़ें अपनी याद रखिए। बाकी अपनी वोकैब को स्ट्रॉन्ग करते जाइए, डेली के फाइव वर्ड्स न्यू ढूंढिए, थ्री वर्ड्स अपने न्यू रखिए अपने पास, आप लोगों को उसके मीनिंग पता हो। और पोइम जब आप लोग करते हैं तो आपको ये पता हो कि वो किस कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहे हैं, उसमें बात किसकी कर रहे हैं। अगर पोइम ही नहीं समझ लगेगी तो बहुत बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए उसमें किस किस चीज़ की बात हुई है, वो हर एक चीज़ को अंडरलाइन करना स्टार्ट कीजिए। और अभी से बेटा अपने जो CTET में रीडिंग COMPREHENSION है इसको तो पक्का कर लें, क्योंकि कहा जाता है कि किसी के मार्क्स हो ना हो, रीडिंग COMPREHENSION के फ्री के मार्क्स हैं, तो ऐसा नहीं है। रीडिंग COMPREHENSION एक चीज़ तो आपको टफ आएगी, या तो आपको पोइम टफ आएगी या तो COMPREHENSION टफ आएगा पेपर में। तो हर एक चीज़ को अपना पक्का करके जाइए गाइस, ये ना हो कहीं पर मार खा जाए और CTET का जो हमने टारगेट लिया हुआ है वन थर्टी प्लस या वन ट्वेंटी प्लस अगर आपने टारगेट लिया हुआ है वो ख़राब कर लिया अपना, इस चक्कर में ये ख़राब नहीं करना। हमारा जो टारगेट रखिए, हम भाई करने वाले हैं क्वालिफाई CTET पहले अटैम्प्ट में ही। ओके, तो आप लोगों को मैं और बता देती हूँ, इसके अलावा मैं आप लोगों को क्या जानकारी देना चाहूँगी कि हमारी जो यूट्यूब क्लासेस हैं CTET की वो चल रही हैं। आप लोगों ने रोज़ मेरे साथ जुड़ना है बारह बजे, जहाँ पर आप लोगों को मैं बताऊँगी कि कैसे हम लोग एक प्रैक्टिस कर सकते हैं। बेटा वो आप लोग मेरे साथ जुड़कर आप लोग रोज़ के रोज़ अपनी प्रैक्टिस करते जाइए COMPREHENSION की, पोइम की और अपनी पेडागॉजी की, ठीक है। वो भी आपको पंद्रह नंबर की आएगी, पंद्रह पंद्रह मिलाकर आपको तीस नंबर का आपका ENGLISH का सब्जेक्ट आ रहा है। तो बिल्कुल तैयार कीजिएगा इस सब्जेक्ट के लिए अपने आप को। जल्दी जल्दी से देख ले एक बार, हम फिर से आपको टाइम टेबल बता देती हूँ मैं। मैथ्स आपको करा रहे हैं कुंडू सर, कितने बजे कराते हैं? मैथ्स की क्लास कब होती है? ग्यारह बजे होती है। ENGLISH की क्लास कब होती है? मेरी होती है, NIHARIKA MA'AM की क्लास होती है आपकी बारह बजे।
पूजा मैम की क्लास होती है एक बजे और ईवीएस की होती है शत्रुघ्न सर की तीन बजे। इसके अलावा एसएसटी क्लास होती है आपकी योगेंद्र सर की, जो बेटा आपकी होती है चार बजे, और आप लोगों की ईवीएस की क्लास होती है ईवीएस पेडागोजी की छः बजे हो रही है, अभिषेक सर ले रहे हैं। सीडीपी क्लास आपकी ले रहे हैं विप्लव सर, कितने बजे लेते हैं भाई? आठ बजे लेते हैं। तो ये सारा टाइम टेबल आप लोगों के लिए है, ये सारी क्लासेस आप लोगों के लिए है। अगर आपने अभी तक teaching exams Result Guru को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोगों को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन करें। तो अपनी ऐसी ही इंग्लिश की क्लासेस देखने के लिए मेरे साथ जुड़ना है। कितने बजे जुड़ना है? बारह बजे जुड़ना है गाइस, ठीक है। तो ऐसे ही जुड़ना है, ऐसे ही पढ़ना है, ऐसे ही हम लोगों ने सीटेट को भी क्वालिफाई कर लेना है अपने इसी अटेम्प्ट में। Thank you so much guys, I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा कुछ टिप्स के बारे में। हम लोग डिटेल में करेंगे रीडिंग COMPREHENSION को क्लास में, इससे हमको बहुत ही फायदा मिलने वाला है। Thank you so much guys. चलिए चलते हैं और आगे हम लोगों के जो भी क्लासेस आएंगे उसको जरूर देखिएगा और ऐसे ही teaching exams Result Guru पर बने रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने नहीं किया। Thank you so much.